हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको पोटेशियम आयोडाइड पाउडर के बारे में बताऊंगा कि जो ये पोटेशियम आयोडाइड, देखो जिस तरह इस तरह का एक पाउडर आता है, इसके अंदर एक सफ़ेद किस लिए पाउडर आता है पोटेशियम आयोडाइड, जिसका रासायनिक सूत्र होता है के आई, जो कि आपको अपने पशुओं के अंतर्गत बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हुए देखा होगा बड़ी बीमारियों के अंतर्गत। तो इस पाउडर का उपयोग आप अपने पशुओं में कैसे कर सकते हैं, कितनी डोज देनी चाहिए, यानी कई बड़ी बीमारियों के अंतर्गत इस पाउडर का प्रयोग पशुओं में किया जाता है। आप चाहे कई इस प्रकार के जो इंजेक्टेबल व कई मेडिसिन आप उपयोग ले लेते हैं, लेकिन यदि आप जब तक पोटेशियम आयोडाइड पाउडर आप अपने पशुओं को नहीं दे पाते हैं तब तक उस तरह के रोगों का इलाज आपके पशुओं में संभव नहीं हो पाता है। क्योंकि मेरे पास इस तरह के कॉल भी आ रहे थे कि सर पोटेशियम आयोडाइड के बारे में हमें डिटेल से बताएं। तो आज आपको जो किसी ने वेटरनरी के अंदर किसी ने बताया भी नहीं है कि पोटेशियम आयोडाइड पशुओं में क्या काम करता है डिटेल से, और नहीं इस पर किसी की वीडियो बनी हुई है। तो आज आपको डिटेल से बताऊंगा। वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना, वीडियो पूरी देख लेंगे। आज आपको पोटेशियम आयोडाइड के बारे में पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। देखो, एक तो मैं बताना चाहता हूँ कि जो ये पोटेशियम आयोडाइड आता है, इस तरह का पाउडर आता है जो एक सफ़ेद जो मैंने बताया। देखो, इस पाउडर का उपयोग जो ए, मेडिकल साइंस के अंतर्गत है वो 1820 से किया जा रहा है और ये विश्व स्वास्थ्य संगठन की दवा के अंतर्गत सूचीबद्ध है ये पाउडर। यानी कई तरह की जो बीमारियां हैं उसके अंतर्गत इस पाउडर का ही प्रयोग किया जाता है। इतना प्रयोग मनुष्य के अंतर्गत किया जाता है मेडिसिन के अंतर्गत, इसी तरह से इसका उपयोग पशुओं के अंतर्गत भी किया जाता है। मनुष्य के अंतर्गत इसकी तो आई ड्रॉप्स भी आती हैं, टेबलेट भी आती हैं। इसी प्रकार आपने पशुओं के लिए भी पोटेशियम आयोडाइड के अंदर मिक्स लिक्विड के रूप में भी इसमें आई ड्रॉप्स आती हैं और अदर इसके अंतर्गत और जो मेडिसिन है, पाउडर है, उसके अंदर भी ये पोटेशियम आयोडाइड का प्रयोग किया जाता है। देखो, पोटेशियम आयोडाइड का प्रयोग किस तरह के रोगों के अंतर्गत किया जाता है पशुओं के अंतर्गत। एक तो सबसे पहले आपने देखा होगा कि आपके पशु में यदि किसी भी तरह की यदि गांठें बन जाती हैं, गांठ शरीर के ऊपर कहीं पर भी गांठ हो गई, ज़्यादातर आपने देखा होगा गले के ऊपर यदि पशुओं के गांठें बन जाती हैं तो आपके जो पशु चिकित्सक हैं वो पोटेशियम आयोडाइड पाउडर का लिखकर देते हैं, तो उसके अंतर्गत किया जाता है। देखो, यदि आपके पशु में आयोडीन की डिफिशियंसी है तो आयोडीन की डिफिशियंसी को कंट्रोल करता है। और रही बात, ये पाउडर आपके पशु में होने वाले थायराइड ग्रंथि से, जो थायराइड ग्रंथि है उसकी वजह से यदि आपके पशु में उसकी डिफिशियंसी हो जाती है तो आपके पशु में गले में सूजन हो जाती है, पूरा गला सूज जाता है। और कई बार आपके पशु में देखा होगा कि बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आपके पशु में हो जाती है, तो उस स्थिति के दौरान इस पाउडर का प्रयोग पशुओं में किया जाता है। देखो, पशुओं के शरीर पर कहीं पर भी गांठें हो, ट्यूमर बनी हुई है, कहीं से भी किसी भी शरीर के किसी भी भाग पर यदि ट्यूमर गांठ बनी हुई है तो आप इस पोटेशियम आयोडाइड पाउडर का प्रयोग ज़रूर करवाएं। आप अपने पशु पर कितनी डोज देनी चाहिए वह भी मैं आपको बताऊंगा। कहीं पर भी हो, यदि आपके पशु में जैसे थनैला रोग हो गया है, थनैला रोग हो गया और वहाँ पर यदि गांठें बन गई हैं थन के अंतर्गत, अडर के अंतर्गत, तो भी आप इसका प्रयोग अपने पशु में करवा सकते हैं। यदि आपका पशु क्रोनिक स्टेज में चला गया, फाइब्रोसिस हो गया है, आपके पशु में थनैला फाइब्रोसिस कंडीशन के अंतर्गत हो गया, तो जैसे बहुत ज़्यादा अडर टीट है, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं, दबते नहीं हैं, तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस पोटेशियम आयोडाइड का पाउडर का प्रयोग आप अपने पशु में करवाएं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। और आपने देखा भी होगा कई इस प्रकार के पशु में गांठें बन जाती हैं वहाँ पर शरीर के अंतर्गत, और जो पशु चिकित्सक कहता है कि यहाँ पर इसको कैंसर हो चुका है, तो कैंसर का इलाज भी इस पोटेशियम आयोडाइड जो पाउडर है इससे पशुओं का इलाज किया जाता है। यदि पशु के शरीर पर किसी भी तरह की कैंसर से संबंधित कोई बीमारी हो गई है तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। इसके अलावा भी आपने गांठों के अंदर तो देखा होगा किसी भी प्रकार की गांठें हैं, चाहे वो थनैला में हो, शरीर पर हो, या गले के नीचे हो, या इंटरनल हो, तो इसका प्रयोग किया जाता है। लेकिन इस पाउडर का प्रयोग आप अपने पशु में यदि जो लंबे समय से धांस रहा है, ये प्रैक्टिकल करके भी देखा है मैंने, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। लंबे समय से धांस रहा है, रिजल्ट अच्छा नहीं मिल रहा है, कई इस तरह की दवाइयाँ ले ली, आपका पशु फिर भी धांसता रहता है, तो ये क्या करता है कि यदि आपके पशुओं के अंतर्गत जो बलगम है वो फेफड़ों के अंतर्गत जाकर के जमा हो जाता है, तो उसको क्या करता है कि वो पिघला देता है। तो यदि आपके पशु में धांसने की शिकायत है, लंबे समय से क्रोनिक स्टेज में कई ऐसी मेडिसिन प्रयोग कर चुके हैं, तो भी आप इस पोटेशियम आयोडाइड पाउडर का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। या यदि आपके पशु में सांस लेने में दिक्कत है या ब्रोंकाइटिस है यदि आपके पशु में, तो भी आप उसके दौरान भी आप इस पाउडर का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। देखो एक और बताना चाहता हूँ कि ये पाउडर है कम, जिस प्रकार से 20 ग्राम का एक डब्बी है, लेकिन इस बहुत महंगा आता है, ये चार सौ रुपये का 20 ग्राम है। और अदर अदर जो लेबोरेटरीज बनाती हैं, कोई महंगी बनाती हैं, कोई सस्ता बनाता है, तो भी यदि आप इसका 20 ग्राम जो पाउडर आता है ये कम से कम भी माने तो तीन सौ रुपये से लेकर के पाँच सौ रुपये तक ये मिलता है, लेकिन रिजल्ट आपके पशु में अच्छा देता है। इसी तरह से यदि आपके पशु में किसी भी प्रकार की यदि समस्या हो गई है, स्किन से संबंधित यदि समस्या है, स्किन पर यदि किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत है, खुरू में दिक्कत है, तो भी आप इस पाउडर का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, वहाँ पर भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसी तरह से इस पोटेशियम आयोडाइड पाउडर का प्रयोग यदि आपके पशुओं में यदि fungal infection हो गया है तो भी प्रयोग करवा सकते हैं। ये Dermatitis त्वचा का रोग हो गया है स्किन के ऊपर, तो भी आप इस पाउडर का प्रयोग करवा सकते हैं। रही बात इसकी डोज की, तो जो बड़े पशु हैं, जो लार्ज एनिमल्स हैं, जिन जिनका बॉडी वेट 300 से 500 केजी के बीच में है, तो इन्हें आप सिर्फ और सिर्फ 5 ग्राम पाउडर लेना, 5 ग्राम पाउडर आएगा सफ़ेद सा, उसे पाँच ग्राम पाउडर आपको ले लेना है, उसको गुड़ की डली के साथ मिला करके, गुड़ की डली के साथ मिलाया पाँच ग्राम और डायरेक्ट आपके पशुओं के मुंह के अंदर छोड़ देना है। किसी रोटी या किसी अलग किसी में मिला करके आप अपने पशु को खिला देना है। पाँच ग्राम पर डे के हिसाब से लगातार आप चार से पाँच दिन कम से कम बीस ग्राम तो एक बार आप अपने पशु को दें दें। इसी तरह से यदि आपकी भेड़ बकरियों में भी दिक्कत हो जाती है तो उन्हें एक ग्राम पाउडर, ये दिक्कत है तो एक ग्राम पाउडर आप उसको दे सकते हैं। रही बात ये पाउडर जो है, यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है तो भी दे सकते हैं, नॉन प्रेग्नेंट है तो भी दे सकते हैं। किसी भी तरह की कोई भी हानि आपके पशुओं में नहीं करेगा, बट आपके पशुओं में अच्छा ही रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसी तरह से यदि आपके पशु में यदि आयोडीन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो उसकी भी पूर्ति आपके पशु में करता है। देखो पोटेशियम आयोडाइड के बारे में यदि केमिस्ट्री के तौर पर समझाऊं तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, लेकिन मैंने आपको सही और सरल भाषा में समझाया। इसी तरह से यदि आपके पशु में जिस प्रकार से घाव हो जाते हैं वो ठीक नहीं होते हैं, हीलिंग नहीं कर पाते हैं घाव, तो भी आप अपने पशु को जिस प्रकार से आपके खुरपका मुंहपका देखा होगा, खुरों के अंदर घाव हो जाते हैं, ठीक नहीं हो रहे, कई मेडिसिन ले रहे हैं, तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस पाउडर का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। इसी तरह से यदि आपके पशु में जो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, वेट नहीं ले पाते हैं, Immunity डाउन हो जाती है, तो वो भी आपके पशु में पोटेशियम आयोडाइड की डेफिशिएंसी की वजह से भी हो सकता है, ये बहुत बड़ा कारण है। तो पोटेशियम आयोडाइड पाउडर का प्रयोग आप अपने पशु में कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि पोटेशियम आयोडाइड एक बहुत ही अच्छा पाउडर है, लेकिन इसकी डोज आपको लिमिट देनी होती है, लंबे समय तक आप नहीं दे सकते, कंट्रोल समय तक ही आप दे सकते हैं। जैसे बड़े पशु में बीस से चालीस ग्राम तक आप प्रयोग कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, और भेड़ बकरियों में आप पाँच से सात ग्राम तक आप प्रयोग कर सकते हैं लंबे समय तक। बीच बीच में आप इसका प्रयोग अपने पशु में करवा सकते हैं ताकि आपके पशु में किसी भी तरह की इस तरह की दिक्कत न देखने को मिले। देखो मैंने अच्छी तरह से समझाया। यदि जो मेरे नए चैनल हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर के आप उनको सब्सक्राइब कर लेंगे। उन चैनल पर भी बहुत ही अच्छी वीडियो आती है। ये वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। यदि इस चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को जितना हो सकता है आप पशुपालकों के साथ और वेटरनरी असिस्टेंट के साथ इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर कर दें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।